हेलो दोस्तों, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल सभी को। जीएस अनुकरण में आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करते हैं। हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट में ट्रांसफ़र पिटीशन का आर्डर आर्डर जारी होता है। चलिए आर्डर भी देख लेते हैं, उसके बाद देखेंगे तो आर्डर में वही चीज़ें मेंशन की जैसे कि आपने लाइव वीडियो में देखा होगा कि राहत है, नोटिस जारी हो चुका है, अंतिम राहत बरकरार है, अभी तक कोई बहुत बड़ा उसमें नहीं है। अगली डेट लग गई है, अगली डेट की सुनवाई के बारे में बात करेंगे कब इसकी डेट की सुनवाई है। और कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट में अब रिव्यू पिटीशन की भी आपने देखा एक्सेप्ट है, उसकी भी सुनवाई लगी है छः अगस्त को। इसके साथ साथ ये ट्रांसफ़र पिटीशन भी एक्सेप्ट हो गया है और इसकी भी सुनवाई अब आने वाले समय होने वाली है। तो अब जब तक देखिए सुप्रीम कोर्ट से ही जो भी होगा आपको होगा या वैलिड होगा। तो देखिए आइटम नंबर 41 में सुना गया Supreme Court of India record proceeding transfer petition है Adarsh Kumar Srivastava versus state of Uttar Pradesh से। देखेंगे इसमें आपने देखेंगे तो ये जब सुना गया था डेट उनतीस सात दो हज़ार चौबीस को सुना जाता सुना गया। उसके बाद इसका जो जस्टिस है अब जस्टिस अभय कुमार ओका और जस्टिस असनुद्दीन गौर जॉर्ज ना उसके बेंच में सुना गया था। पिटिशनर आप देख सकते हैं, रिस्पोंडेंट भी देख सकते हैं, मनदीप कालरा जी इसमें एडवोकेट थे और और भी देखेंगे तो और भी एडवोकेट थे, लेकिन मनदीप कालरा जी मेन एडवोकेट रहे। जैसे कि आपने देखा होगा रिव्यू पिटीशन में भी मनदीप कालरा जी थे और इसमें भी मनदीप कालरा जी, लेकिन बहुत अच्छे एडवोकेट थे उन्होंने। आप देखिए, चलिए आर्डर देख लेते हैं। Upon upon hearing to counsel of the court made by following the order, issue notice is the term of the earlier order returnable in twenty third September two thousand twenty four. कहने का मतलब इसकी अगली सुनवाई तेईस सितंबर को लगी है दो हज़ार चौबीस में। तो इससे एक और फ़ायदा है कि जो रिव्यू पिटीशन हमारा केस लगा था, रिव्यू पिटीशन में N I S D Deled विद्यार्थियों का, उसमें थोड़ा सा राहत मिल गई है। और क्योंकि यही केस है जो कि दोनों केस जो उत्तराखंड में उत्तराखंड के परिप्रेक्ष्य में डाले गए थे, तो ये ट्रांसफ़र पिटीशन भी विश्वनाथ जी के अगुवाई में हुआ था और रिव्यू पिटीशन भी। तो अब इसमें भी हमको राहत देखने को मिला है कि कहीं ना कहीं विद्यार्थियों को कि भाई चलिए इसमें इसकी तैयारी प्रिपेयर करने में भी समय मिल गया है, पैसे फंड सारी चीज़ों को लेके। और अब इस समय जो है मेन मुद्दा ट्रांसफ़र पिटीशन को, अगर ये दोनों केस फाइनल होते हैं, एन आई एस के परिप्रेक्ष्य में आते हैं, तो कहीं ना कहीं एन आई एस वैलिड होगा और मान्य भी होगा। जहाँ तक अब उम्मीद देखने को मिल रही है कि फिफ्टी परसेंट केस समझ लीजिए, अगर जैसे कि रिव्यू पिटीशन की सुनवाई के लिए आगे बढ़ गया, ट्रांसफ़र पिटीशन की सुनवाई के लिए आगे बढ़ गया, तो कहीं ना कहीं इसमें ये समझ लीजिए स्टेप बढ़ता ही जा रहा है। और ऐसा ही रहा तो बहुत जल्दी N I S Deled valid होगा। बस थोड़ा सा सरकार इसमें ज़्यादा इंटरफेयर ना करे, क्योंकि सरकार ही अगर इंटरफेयर कर देगी तभी मैटर गड़बड़ होगा, नहीं तो बाकी आपके सर परिप्रेक्ष्य में है। अभी तक सब सही चल रहा है। खबर यही थी, वीडियो पसंद आए चैनल को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नए वीडियो के साथ। जय हिंद साथी, नमस्कार, सभी दिन शुभ हो। Thank you, have nice day, good day.